हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास है ये T800 ultra smart watch तो फिर आप कैसे इस वाली स्मार्ट वॉच को Charge कर सकते हो। तो अगर आपको भी जानना होगा कि आप कैसे इस वाली स्मार्ट वॉच को Charge करोगे तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपको जानना है ना कि आप कैसे ये T800 ultra smart watch को Charge करोगे तो बहुत सिंपल है। इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, देखो इसके लिए सबसे पहले तो आपको इसका जो बॉक्स होगा ना, इसका बॉक्स ओपन कर देना है। इसके बॉक्स में आपको यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके का चार्जर मिला होगा, ये आप देख सकते हो, ये है इसका चार्जिंग केबल। तो आपको ये जो चार्जिंग केबल है इसे निकाल देना है और ये आप देख सकते हो इसमें कुछ इस तरीके का होगा और यहाँ पर ऐसे कुछ भी ये नहीं होगा क्योंकि ये जो है ना वायरलेस चार्जर है। तो इस वाली स्मार्ट वॉच में आपको वायरलेस चार्जर मिल जाता है जिससे कि आप वायरलेसली Charge कर सकते हो। इसे कैसे करना है वो सब कुछ मैं आपको बताता हूँ। तो आपको पर क्या करना है, देखो सबसे पहले तो ये जो आपकी स्मार्ट वॉच है ना, आपको इस स्मार्ट वॉच के पीछे देख लेना है। इसके पीछे कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ये वाला जो सर्कल वाला पार्ट है ना कुछ इस तरीके का, इसमें दो साइड होगी, तो उसमें से एक साइड जो है ना ऐसी चिपक जाती होगी इससे, और जो दूसरी साइड है वो ऐसी नहीं चिपकती होगी। आप देख सकते हो ये साइड नहीं चिपक रही और ये साइड जो है वो डायरेक्टली चिपक जा रही है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ये वाली जो साइड है ना ये आपको यहाँ से चिपका लेनी है कुछ इस तरीके से, ऑटोमेटिकली जो है ये चिपक जाएगा और ऐसे ही ये जो है वायरलेसली Charge होता है। तो आपका पर क्या करना है, देखो एक साइड तो हमने चिपका दी है, अब दूसरी साइड में कुछ इस तरीके का ये यूएसबी केबल होगी। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो सबसे पहले आपके फ़ोन का कोई भी चार्जर होगा ना, आपको चार्जर ले लेना है। कुछ इस तरीके का आपके फ़ोन का चार्जर होगा। आपको ये जो एडेप्टर है ये एडेप्टर सिर्फ निकाल लेना है और ये जो केबल है ये निकाल देनी है। तो हमने ये केबल निकाल देते हैं हम और ये रहा हमारा एडेप्टर। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपके घर पे कोई भी एडेप्टर होगा वो एडेप्टर ले लेना है। और अगर आपके पास कम वेटेज वाला एडेप्टर है ना आपके घर पे, तो फिर आप उसे ही प्रीफर करना, क्योंकि अगर आप कम वेटेज से Charge करोगे ना तो अच्छा होता है स्मार्ट वॉच के लिए। और आपको यहाँ पर क्या करना है, इसके पीछे की तरफ आपको पता ही होगा यहाँ पर यूएसबी डालने का ऑप्शन होता है, तो वहाँ पर आपको ये वाली केबल कुछ इस तरीके से डाल देनी है। जैसे आप इसे डाल दोगे तो आपको ये जो है स्मार्ट वॉच से इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। अब अगर आप ये एडेप्टर को किसी भी सॉकेट में डालोगे और स्विच को ऑन करोगे तो आपकी जो स्मार्ट वॉच है ना वो Charge होनी स्टार्ट हो जाएगी। और आपकी जो T800 ultra smart watch है ना, इसे Charge होने में करीब दो घंटे लगते हैं, तो आप दो घंटे तक लगा करके रखना, तभी आपकी जो स्मार्ट वॉच है वो फुल Charge हो जाएगी। और कमेंट में बता देना कि फुल Charge होने पर कितनी चलती है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.